हेलो फ्रेंड, kitchen recipe में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे झटपट चलिए सेवैया। सेवैया बनाना बहुत ही आसान है। तो देखिए, सबसे पहले हमने इसमें दो चम्मच घी ऐड किया और थोड़ा सा देखिए यहाँ पे हमने मखाना को अच्छी तरीके से दो मिनट तक इसको हम अच्छी तरीके से रोस्ट कर लेंगे। तो देखिए इस, उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे, देखिए यहाँ पे सेवैया और इसको भी दो से तीन मिनट तक अच्छी तरीके से लो मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरीके से चला लेंगे और बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही इजी और आसान है इसे बनाना। तो आप लोग ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए इसको हम दो मिनट तक चलाने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे दूध। तो देखिए यहाँ पे दूध को हमने गर्म कर लिया था और इसमें हम डालकर दूध को अच्छी तरीके से लो मीडियम फ्लेम पे इसको दो से तीन मिनट तक अच्छी तरीके से इसको हम उबाल आने तक इसको पकाएँगे। तो देखिए इसको हम चलाते रहेंगे बीच बीच में और बहुत ही टेस्टी लगता है और बनाकर बहुत ही जल्दी तैयार होता है। तो चलिए फटाफट से थोड़ा सा इसमें हम ऐड कर देते हैं किशमिश। किशमिश से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड, आप चाहे तो और भी ड्राई फ्रूट इसमें ऐड कर सकते हैं और बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है। तो ये देखिए हमारा सेवैया कितना अच्छी तरह से परफेक्ट बन गया है। तो चलिए अब इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार चीनी और इसमें हमने चीनी ऐड कर कर इसको दो से तीन मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पे अच्छी तरीके से पका लेंगे। और ये देखिए हमारा झटपट सेवैयाँ बनके तैयार हो गया है और बहुत ही इजी आसान तरीक़ा से हमने बनाकर आप लोग को दिखाए हैं। तो इस तरीक़ा से बनाइए। थोड़ा सा कलर के लिए हमने केसर का यूज किया है, तो आप आप मन चाहे आप इसमें केसर ऐड कर सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। तो इसको दो मिनट तक ढक कर रख देते हैं और इसका खुशबू काफ़ी अच्छा आ रहा है फ्रेंड, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हो गया है। और ये देखिए यम्मी टेस्टी सेवैया बन के तैयार हो गया है। किस किस को पसंद है एक बार कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए आप लोग को दिखाते हैं। तो ये देखिए काफ़ी टेस्टी और बहुत ही जल्द बन के तैयार हो गए। तो इस प्रकार से इसे एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। और चलिए चलिए अब इसे प्लेट में हम सर्व करते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बनाने में बहुत ही आसान। तो इस सेवैया को आप लोग एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। तो लो मीडियम फ्लेम पे इसको अच्छी तरीके से देखिए दो से तीन मिनट लगभग हो गया और काफ़ी अच्छा बन के तैयार हो गया है। तो ये देखिए हमारा टेस्टी और यम्मी सेवैया बन के तैयार है। तो किस किस को पसंद है एक बार कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अगर आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड, और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अगर अच्छा लगे तो एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा।